हेलो गुड मॉर्निंग नमस्कार, मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। तो हम बढ़ते हैं अपने अगले सेशन पर। पुराने सेशंस देखने के लिए Playlist है, नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके देख सकते हैं। और जो भी सवाल हैं वो आपको अपने इस चैनल पर मिल जाएंगे, इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं वीडियो के, कईयों को नहीं मिलते हैं तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। और रूल वगैरह सभी स्टूडेंट्स जानते हैं। आप सभी को अपने साथ एक फ़ोन और रखने की कोशिश करनी है, टाइमर उस पर चला लेना है, स्टॉप वाइज चला लेनी है। और आपको सबसे पहले ये डिसाइड करना है फर्स्ट 15 सेकंड्स में, फर्स्ट 10 टू 15 सेकंड्स में ये डिसाइड करो कि एग्जाम में अगर हमें ये सवाल मिलता तो हम इसे करते या छोड़ते। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है, मैं हर बार रिपीट करता हूँ, एक मुश्किल सवाल को छोड़ के आगे बढ़ने से नंबर बढ़ जाते हैं। मुश्किल सवाल पे अटक गए, पता ही नहीं है मुश्किल है या नहीं है, तो हमारा टाइम वेस्ट हो जाएगा और काफ़ी सवाल छूट जाएंगे। चलिए, आई होप आपने सवाल ट्राई किया होगा। वीडियो को पॉज करके देखते हैं सवाल को। अच्छा, सवाल हिंदी में है ही नहीं, चलिए कोई बात नहीं, इतनी हिंदी तो, इतनी इंग्लिश तो सभी जानते ही हैं, और अभी डिस्कस कर लेते हैं। कह रहा है pipe A and B can fill a tank in 10 hours and 40 hours respectively. A और बी दो पाइप है, ए भर सकता है किसी एक टैंक को 10 घंटे में और वहीं बी भर सकता है इसी टैंक को 40 घंटे में। सी जो है एक इज एन आउटलेट पाइप, यानी कि खाली करने वाला पाइप है, आ, और तीनों मिलकर जब ओपन करते हैं तो 80 मिनट्स एक्स्ट्रा लग जाते हैं। किससे? जितना कि ए और बी मिलकर लेते थे उससे। खाली कर रहे हैं, करने वाला पाइप है सी, तो डेफिनेटली एक्स्ट्रा टाइम लगेगा। अच्छा, ए और बी मिलके कितनी देर में काम कर जाएंगे? तो आपने यहाँ पर एलसीएम ले लिया 40, तो टेन फोर ज़ा फोर्टी और फोर्टी फाइव ज़ा, सॉरी फोर्टी जो है, फोर्टी वन ज़ा फोर्टी, ठीक है। तो four plus one five, five eight ज़ा फोर्टी, यानी कि ए और बी जो है मिलकर 8 घंटे में कंप्लीट कर दे रहे हैं। तो जो ए बी सी है, ए बी सी है उसमें क्या करेंगे, 8 आवर्स प्लस 80 मिनट्स, यानी कि 9 आवर 20 मिनट, और 9 आवर 20 मतलब नाइन वन बाई थ्री। अब देखो, ये बात हमने टाइम एंड वर्क में डिस्कस करी थी, आपने जहाँ कहीं और भी पढ़ा होगा वहाँ पर ये बात बताई गई होगी कि जब भी आपको मिक्स फ्रैक्शन मिलती है तो आप उसको नॉर्मल ए बाई बी की फॉर्म में लिखो, क्योंकि वहीं से हम यहाँ पर एलसीएम आसानी से ले पाएंगे। नाइन थ्री है twenty seven plus one twenty eight by three आया ना। अच्छा, यहाँ पर एक चांसेस ये भी हैं, और कमेंट करके बताइएगा कि कितनों ने ये गलती कर दी थी गलती से, क्या 80 मिनट्स को वो पढ़े ही नहीं, उनने बस 80 पढ़ा, हो जाता है एग्जाम में। मैंने आपको हमेशा कहा है कि कॉमन सेंस साथ लेके जाइए, लेकिन common sense is the most uncommon sense, है ना। जल्दबाजी में हो जाएगा कि यहाँ पर हम मिनट पढ़ना भूल जाएंगे, 80 प्लस 8 सीधे यहाँ पर 88 कर देंगे, इतनी बात हो गई। अच्छा, जब यहाँ पर अब तीन चीजें हैं, अगर एलसीएम फटाफट से ले गया तो, तो हमारा काम खत्म। मेन दिक्कत परेशानी कहाँ हो सकती है, एलसीएम लेने में। अच्छा, अगर आपको 10 40 28 तीनों किससे कट रहे हैं?
आ, तीनों ऐसा कौन सा नंबर है जो तीनों को तीनों से कट जाए, तो वो टू एट्टी, टू एट्टी, हाँ भाई टू एट्टी कट जाएगा। मगर बाई चांस मान लो मेरे को क्लिक नहीं करता है तो हम कैसे करते थे, कुछ सवाल हमने मेंस में आते हुए देखे जहां पर एलसीएम लेना ही अपने आप में एक टास्क था। एग्जामिनर ने ये भी चेक कर लिया कि हमें एलसीएम निकालना आता है या नहीं। तो उस केस में हमने बात करी थी कि कुछ ना समझ में आए तो फटाफट से फैक्टराइजेशन कर दो। ये क्या है हमारा टू इंटू में फाइव, ये क्या है हमारा टू इंटू में टू फोर, और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी। ये क्या है टू टू ज़ा फोर और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। नहीं तो आप फोर इंटू सेवन भी करेंगे तो भी हमने डिस्कस करा था, आप टू से काट पीट के कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ये नीचे थ्री है, इसका ख्याल रखना है, ठीक है। अब आ जाओ, अब देखो जो कॉमन है वो एक बार, जो नहीं है वो यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर अब हमारी एफिशिएंसी आ जाएगी, ठीक है। टू, टू यहाँ भी है, टू यहाँ भी है, टू यहाँ भी है, तो टू एक बार आ गया। फिर टू यहाँ भी है, टू यहाँ भी है, तो टू एक बार आ गया, और यहाँ पर नहीं है इसलिए यहाँ पर आ गया। रीजन हमने इसका डिस्कस किया है क्या, कि जब आप इससे डिवाइड करोगे यहाँ पर इस वैल्यू को तो क्या आने वाला है, यहाँ पर एक ही बार टू है, तो जब इस टू इंटू फाइव से डिवाइड करोगे तो एक टू तो पक्का आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमने देखा यहाँ पर सेवन है तो यहाँ पर एक बार सेवन लिख दिया, यहाँ पर दोनों जगह नहीं है तो दोनों जगह मल्टीप्लाई कर दिया। आगे फाइव इन दोनों जगह यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर ले आए और यहाँ पर फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, और यहाँ पर टू है, यहाँ पर टू नहीं है और यहाँ पर भी टू नहीं है, यहाँ पर टू ला दिया। अगर मैं आपसे पूछूं भाई यहाँ पर हमारे पास टोटल वर्क कितना आ गया, तो देखिए यहाँ पर टू टू जा फोर, टू जा एट, एट फाइव जा फोर्टी और फोर्टी इंटू में सेवन, टू एट्टी आ गया। आप कहीं से भी देखो ये जो है दस दिन में काम कर रहा है, एफिशिएंसी कितनी है, सेवन टू जा fourteen to twenty eight, two eighty, seven into में फोर्टी टू एट्टी, मतलब टोटल जो वर्क है वो टू एट्टी ही है। अब देखो यहाँ पर गलती क्या हो सकती है, जब आप टू एट्टी को डिवाइड करोगे ट्वेंटी एट बाई थ्री से तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट से क्या टेन टाइम्स थर्टी आ जाएगा। तो वही बात है, अभी तो हमने ये जो लिखा है ये क्या लिखा है, ट्वेंटी एट से जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपने इसे किससे डिवाइड करना है, ट्वेंटी एट बाई थ्री से, तो हमने ट्वेंटी एट से डिवाइड किया तो ये आ गया, देखो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट ये गया, बचा कितना टेन, टेन थ्री जा थर्टी, ये थ्री से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी मैं कह सकता हूं कि अगर ए की एफिशिएंसी की बात करें तो सेवन टू जा फोर्टीन टू या ट्वेंटी एट, ए की एफिशिएंसी आ गई, बी की एफिशिएंसी सात आ गई। अगर ए बी सी की नेट एफिशिएंसी देखें तो फाइव टू जा टेन थ्री जा थर्टी है, ठीक है। सवाल में हमसे क्या कह रहा है कि ए और बी को हमने सात घंटे तक ओपन करके रखा, तो सात घंटे में कितना भरेंगे, twenty eight plus seven thirty five, यानी कि थर्टी फाइव इंटू सेवन ये ए और बी ने मिलकर भर दिया है। और उसके बाद उसको बंद कर दिया ए और बी को, उसके बाद सी को ओपन कर दिया। अब सी तो खाली कर रहा होगा, तो how much time will C take to empty the tank. अब टैंक कितना भरा है, अच्छा सी बताओ खाली कितना करता है, तो ए बी सी तीनों मिलकर तीस भर रहे हैं, लेकिन दोनों मिलकर थर्टी फाइव भरते हैं, यानी कि सी जो है पाँच खाली करता है, तो डिवाइड कर देंगे फाइव से, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन सेवन जा फोर्टी वन। क्लियर है? बढ़िया आसान सवाल था, है ना। कितना टाइम लगा आपको वो देखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर।
चलिए, अगला सवाल आपके सामने ये रहा, करिए। देखिए, सभी ने ट्राई किया, क्या कह रहा है, सुधा सोल्ड एन आर्टिकल। ऐसे सवाल कई बार पूछे गए कि इसको जितना प्रॉफिट होता उतने पर इसने बेचा बाची करी। कह रहे Sudha sold an article to Renu. Sudha ने एक आर्टिकल रेनू को बेचा, कितने में बेचा, फाइव सेवेंटी सिक्स रुपीज में बेचा। और ऐसा करने से उसको लॉस कितने का हो गया, ट्वेंटी परसेंट का लॉस हो गया। किसको, सुधा को। तो सुधा का सीपी कितना, तो देखो फाइव सेवेंटी सिक्स जो है ये वैल्यू है एट्टी रेशियो की, है ना, ट्वेंटी परसेंट का लॉस, और हमें हंड्रेड की वैल्यू बतानी है। तो जीरो से गया जीरो, आठ से काटो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, एट टू जा सिक्सटीन, सात सौ बीस, यानी कि सुधा ने खरीदा था सात सौ बीस का। उसके बाद जो है उसने ट्रांसपोर्टेशन पर किसने, रेनू ने खर्च किए दो सौ चौबीस। आप इसमें दो सौ चौबीस जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस जोड़ोगे तो ये हो गया छह सौ, और दो सौ जोड़ोगे तो आठ सौ, यानी रेनू का जो कॉस्ट प्राइस है वो आठ सौ रुपये है। आगे सवाल में वो ये कह रहा है कि उसने सोल्ड किया है आगे, रेनू ने आगे सोल्ड किया है किसको, रघु को, किस प्राइस पर, उस प्राइस पर जितने पर सुधा को चौबीस परसेंट का प्रॉफिट होता। तो बताइए रेनू का प्रॉफिट कितना है। यानी सबसे पहले हम देखेंगे कि सेलिंग प्राइस कितना हुआ रेनू का, तो रेनू का सेलिंग प्राइस होगा सात सौ बीस पर चौबीस परसेंट का प्रॉफिट ऐड कर दो। टाइम वेस्ट मत करो, इसका चौबीस परसेंट या चौबीस परसेंट का फ्रैक्शन क्या होगा, आप बस ये लिख दो। ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा सेलिंग प्राइस। ये क्या हो गया हमारा सेलिंग प्राइस। और रेनू का कॉस्ट प्राइस कितना था, रेनू का कॉस्ट प्राइस आठ सौ था। तो आप सीधे ये देखो यार, एसपी और सीपी का रेशियो कितना है, सेलिंग प्राइस हमारी ये आएगी, सीपी ये रहा। तो भाई सबसे पहले जीरो से गया ये जीरो, आठ से गया ये दस बार, और आठ से गया ये नौ बार, ठीक है। ये दो जीरो को वहां पे मान लो ले गए, तो ये आ गया हमारा कितना, ये आ गया हमारा सेलिंग प्राइस, ये आ गया कॉस्ट प्राइस, इसका रेशियो आ गया। नौ से मल्टीप्लाई करो, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन टू जा eighteen, eighteen plus three twenty one, nine one जा nine plus ten, nine plus two eleven, ये आ गया। यानी एक हज़ार एक सौ सोलह की चीज बेची गई जो कितने की थी, एक हज़ार की। रेशियो पे काम करो, तो यहाँ पर कितना आ गया, क्योंकि प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है, तो इतने पर इतने में बेची जा रही है, यानी एक सौ सोलह का प्रॉफिट हो रहा है कितने पर, एक हज़ार पर। सीधे सीधे दिख रहा है यार, इलेवन पॉइंट सिक्स हमारा आंसर होगा, है ना। नीचे आ जाएगा एक हज़ार, एक जीरो बच जाएगा हंड्रेड से काटने के बाद। क्लियर है सभी को? यहाँ पर हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे कि मैं सेलिंग प्राइस निकालने लग रहा हूँ। हमने हमेशा बात करी कि कभी भी वो रेशियो पूछ रहा है या परसेंटेज में पूछ रहा है, एक्चुअल वैल्यू से फर्क नहीं पड़ेगा, एसपी सीपी कोई भी जो दो चीज़ होंगी उनके रेशियो से फर्क पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाँ जी, एजिस का सवाल है। एजिस के सवाल में बस एक बात याद रखनी कि दो लोगों की एज का डिफरेंस हमेशा जो है बराबर रहता है, और आराम से पढ़ते हुए चलो कि एज कब की है, प्रेजेंट की है, पास्ट की है, फ्यूचर की है, कब की है। The ratio of the ages of A and B eight years ago, तो लिख लो कि यार आठ साल पहले जो उनकी एज का रेशियो था वो दो तीन था, और चार साल पहले यानी कि माइनस फोर, चार साल पहले उनकी एज का रेशियो कितना था, फाइव सेवन था।
ठीक है, प्रेजेंट एज यहाँ कहीं रही होगी, उससे चार साल पहले, उससे आठ, और इस टोटल से इससे आठ साल पहले ये रहा, इससे चार साल पहले ये रहा। सबसे पहली बात यार, जो डिफरेंस है वो क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डिफरेंस है एक, यहाँ पर डिफरेंस है दो, तो ऊपर दो से मल्टीप्लाई कर दो तो चार छः, तो देखो यहाँ भी डिफरेंस, यहाँ भी डिफरेंस, दोनों जगह डिफरेंस क्या हो गया, बराबर हो गया। ठीक है, अब यहाँ से यहाँ देखो, यहाँ से यहाँ आगे कितने साल आ रहे हैं हम, यहाँ पर हम चार साल आ रहे हैं, यानी यहाँ पर से यहाँ कितना आ रहे हैं, एक रेशियो, तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी होगी, फोर ईयर्स होगी। तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और फाइव फोर जा ट्वेंटी, ये इनकी एज चार साल पहले थी, तो आज इनकी एज जो है वो इतनी हो जाएगी चौबीस और बत्तीस। वो बोल रहा है what will be the ratio of their ages eight years from now, now मतलब प्रेजेंट, आज से आठ साल बाद जो है इनकी एज का रेशियो, तो इसकी एज हो जाएगी थर्टी टू, इसकी हो जाएगी चालीस, एट फोर जा थर्टी टू और एट फाइव जा forty, four five is the correct answer. ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। यार मेरे हिसाब से वैसे कराने की कोई खास ज़रूरत है नहीं, बॉडमास लगा देना है, बट फिर भी चलिए सवाल उठाया है तो डिस्कस कर लेते हैं। गलती वही है कि जल्दी करना ये सवाल, ये सवाल हर एक कोई सही कर सकता है, बस पेशेंस के साथ करते चलिएगा। देखिए bracket off division multiplication addition subtraction यही होता है। सबसे पहले हम ऑफ को सॉल्व करेंगे, तो ये क्या है हमारा ऑफ मतलब मल्टीप्लाई, ये हो गया हमारा 22, या दो से काट दो, चलो दो से कटा हमारा ये पंद्रह बार, ठीक है, तो ये आ गया अपना कितना 11 divided by forty five minus minus one by four of two two जा फोर, ये हो गया फाइव बाई टू, ये हो गया अपना फाइव इंटू में फोर बाई फोर इंटू में टू एट, फिर आ गया अपना डिवाइडेड बाई, अच्छा अब डिवाइड है तो अब डिवीजन को उठा लेते हैं, अब डिवीजन को उठा लेते हैं, ये तो हो गया सॉल्व। अब आ जाते हैं इस पर, तो ये हो गया इंटू में फाइव बाई थ्री इंटू में फाइव फोर या twenty plus four twenty four by five, कुछ नहीं है, देखो जैसे लिख रहा है बस सॉल्व करते हुए जा रहे हैं और कुछ नहीं है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये डिवाइड हो रहा है किससे, इलेवन बाई फोर्टी फाइव से, यानी कि फोर्टी फाइव को ऊपर पहुंचा दो और इलेवन को नीचे पहुंचा दो और मल्टीप्लाई कर दो, थ्री थ्री या nine plus two eleven by three, ठीक है। ग्यारह से गया ये ग्यारह, तीन से गए पंद्रह बार, तो यहाँ पर तो पंद्रह ही बच रहा है और यहाँ पर बच रहा है एट थ्री या ट्वेंटी फोर, फाइव से फाइव गया तो पंद्रह माइनस पाँच यानी ऊपर तो न्यूमरेटर में दस बच रहा है। नीचे आ जाओ भाई, सबसे पहले ऑफ को ही कर लेते हैं। ऑफ को करा तो सेवन टू जा fourteen plus one fifteen by two और टू से टू गया फिफ्टीन मतलब कि फाइव थ्री जा और डिवाइड मतलब कि इंटू में four by three minus three by four into में टू वन जा two three by two into में अब फोर टू जा eight nine, nine by four यानी कि फोर बाई नाइन। सॉल्व करते हैं, चार से चार गया, थ्री थ्री जा नाइन गया, ये कितना आ गया एलसीएम ले लेते हैं सिक्स, ऊपर आ गया फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, माइनस में यहाँ पर थ्री, तो ये आ गया इक्कीस बाई छः, इक्कीस डिवाइडेड बाई छः, छः गया ऊपर, थ्री से गया टू टाइम्स, थ्री से गया ये सेवन टाइम्स, आ गया twenty by seven, twenty by seven, सात इक्कीस चार नहीं पच्चीस, सात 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 दूनी चौदह और छः बीस। ठीक है भाई, यही जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी बाई सेवन। क्लियर है? कुछ नहीं, देखो लंबा चौड़ा होगा और थोड़ी गंदगी से फैलेगी, लेकिन पेशेंस के साथ करना पड़ेगा। अगर लग रहा है आपको कि यार बहुत बड़ा सवाल आ गया, समय है, दस मिनट बची हैं, दस सवाल बचे हैं, तो भले इसको छोड़ के आगे बढ़े, क्योंकि ये जो सवाल होते हैं ना, इसमें अच्छे से अच्छा बंदा भी गलती कर सकता है। और एक मिनट बच रहा है एक एक सवाल के हिसाब से, तो यहाँ पर टाइम भी एक मिनट से हो सकता है पाँच सेकंड एक्स्ट्रा ही लग जाए। तो पहले हम बाकी सवाल देख लेते हैं। ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस के साथ आ जाएंगी और एक्सपीरियंस आएगा मॉक टेस्ट लगाने से। तो प्रीवियस ईयर मॉक टेस्ट लगाना शुरू करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाइए। आ जाइए भाई, हमारे पास आ चुका है ज्योमेट्री का एक छोटा सा सवाल। क्या कह रहा है सवाल को फटाफट से ट्राई करिए। ये सवाल एसएससी का one of the favourite questions है। D is the mid point of side BC of triangle ABC. ये अगर एग्जाम की लैंग्वेज, एग्जाम में ही मतलब ये लैंग्वेज थी बड़ी बेकार सी है, कहना चाहिए था in triangle ABC D is the mid point, but इसने डी से ही शुरू हो गया, ठीक है कोई बात नहीं। ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी, ये हो गया हमारा सी, और डी जो है ये हमारा हो गया मिड पॉइंट। कह रहा है एक पॉइंट ई है जो लाई करता है ए सी पे, तो भाई ई बना देते हैं हम ए सी पर इस तरीके से, सच that C ई बराबर ए, ए सी बाई थ्री, तो थ्री को यहाँ पर ले आओगे तो सी ई अगर वन है तो ए सी थ्री है, सी ई अगर वन है तो ए सी थ्री है, ये पूरा अगर थ्री है वन हटा दो यानी ए ई टू हो जाएगा। ठीक है, कह रहा है बी ई और ए डी, तो बी ई और ए डी इंटरसेक्ट करते हैं किसी एक पॉइंट जी पर। अब जरूरी नहीं है कि जी सेंट्रोइड ही है, ठीक है। What is A G ratio G D, A G और जी डी का रेशियो बताओ। ये सवाल एकदम रटा हुआ होना चाहिए कि आप सीधे यहाँ पर ये लाइन ड्रॉ करें जो कि इसके पैरेलल होगी। अब यहाँ पर आपने देखा कि साइड का रेशियो वन वन है, कौन से ट्रायंगल पर फोकस करना है, देखो फोकस करो आप इस ट्रायंगल पर, ये वाले ट्रायंगल पर फोकस करो, ये वाले ट्रायंगल पर फोकस करो, ठीक है, और ये वाला ट्रायंगल, मतलब ये छोटा ट्रायंगल और ये पूरा बड़ा ट्रायंगल, ये दोनों ट्रायंगल जो है आपस में सिमिलर होंगे। क्यों? कि भाई ये वाली साइड इसके पैरेलल है। जब भी एक ट्रायंगल में किसी भी एक साइड के पैरेलल आप एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो वो दोनों ट्रायंगल पक्का कैसे होंगे, सिमिलर होंगे। अब यहाँ पर देखिए सी डी और डी बी का रेशियो वन वन है, ये दोनों अगर वन वन है, आपने पढ़ा होगा थेल्स थ्योरम कह लो, बीपीटी कह लो, कि इनका रेशियो भी वन वन होगा। अब भाई इन दोनों, ये दोनों अगर बराबर हैं पूरी तो वन कह रहे हैं, अगर हम ये पूरी वन कह रहे हैं यानी ये वाली साइड जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगी और ये वाली साइड भी जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इनका रेशियो वन वन रहना चाहिए। सवाल मेरे से पूछ रहा है बताइए ए जी और जी डी का रेशियो क्या होगा।
सेम तरीके से, उसी तरीके से जैसे अभी हमने नीचे ये ट्राइंगल देखा था, अब देखो ये दो ट्राइंगल, कौन से दो ट्राइंगल, एक तो ये बड़े वाले ट्राइंगल पर फोकस करिए, एक ये बड़े ट्राइंगल पर फोकस करिए और एक ये ट्राइंगल पर फोकस करिए, ये छोटा। हमने ये लाइन ऐसे ड्रॉ करी थी, इस लाइन के पैरेलल ड्रॉ करते हैं हम हमेशा, ये जो लाइन कंस्ट्रक्ट करते हैं अपने मन से वो इसके पैरेलल ड्रॉ करते हैं। अब फिर से इस इन दोनों ट्राइंगल में ये लाइन के पैरेलल ये लाइन है, तो जो रेशियो इन दोनों का होगा वही इन दोनों का होगा, तो ये कितना होगा, ये दोनों ट्राइंगल भी सिमिलर है, तो आंसर होगा टू रेशियो ज़ीरो पॉइंट फाइव, और ज़ीरो पॉइंट फाइव का मतलब वन बाई टू, यानी आंसर आएगा चार अनुपात एक, फोर रेशियो वन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस सवाल का करेक्ट आंसर है। बात क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर, ट्राई करिए। अच्छा, ऐसा जो सवाल है ये दूसरा सवाल आ रहा है इस सीरीज में इस टाइप का, है ना, मुझे ऐसा याद आ रहा है ये दूसरा सवाल है इस पूरी सीरीज में ऐसा ही। देखिए इसमें ये वाला सवाल एसएससी कई बार रिपीट कर चुके हैं। मैंने कहा फिगर बनाने में गलती नहीं होनी चाहिए। फिगर कैसे बनता है, एक लाइन ड्रॉ करी उसको काटेगा दूसरी लाइन, फिर एक लाइन ड्रॉ करी इसको काटेगी ये लाइन। अब ये जो बन रहा है हमारा ये फिगर, यही है हमारा वो क्वाड्रिलेटरल। कौन सा क्वाड्रिलेटरल कह रहा है, साइक्लिक कह रहा है, ठीक है बन गया, बनाने में दिक्कत नहीं, ऐसे बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इधर उधर काटा पीटे कोई नहीं। ये है हमारा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। कह रहा है कौन सी दो साइड मिल रही है, ए बी और डी सी, ए बी और डी से सी कहां पर मिल रही है, वो मिल रही है पॉइंट ई पर, ठीक है। आगे बढ़िए, कह रहा है ए डी को आगे बढ़ाने से और बी सी को आगे बढ़ाने से वो मिल रहे हैं किसी एक पॉइंट एफ पर, ठीक है। अब देखिए कह रहा है angle A D C, angle A D C, ठीक है, ये एंगल हमें दे दिया 75, ओके। आगे कह रहे हैं B E C 52, B E C, ठीक है, ये एंगल है 52। और बताइए, कह रहे then what is the difference between bad angle B A D, ठीक है, ये वाला एंगल इसमें से माइनस कर देना A F B, A F B, ठीक है, ये वाला एंगल माइनस कर देना, ठीक है। आ जाइए, जैसे ही मैंने यहाँ 75 देखा मैं समझ गया यार ये होगा हमारा 180 माइनस सेवेंटी फाइव, तो ये हमारा 75 आ जाएगा। और बताइए और कहाँ पहुँच सकते हैं। अच्छा मैं यहाँ पर आ सकता हूँ, ये वाला एंगल जो है इस ट्राइंगल का एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा, ठीक है, ये वाला जो है, ये वाला जो है इस ट्राइंगल का एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा। तो कितना आ गया, पाँच और दो सात और सात और पाँच बारह, तो ये 127 हो गया। अब इन दोनों का सम 180 होगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, तो कितना हो गया, ये हो गया 130 और ये हो गया आपका 180, ठीक है। और आगे बढ़िए, और आगे बढ़ोगे तो ये 53 है, हाँ तो ये भी 53 ही होगा।
अब ये वाला जो 75 है एक्सटीरियर एंगल हो गया इस ट्रायंगल का, तो 53 प्लस क्या 75 होगा, तो ये हो गया आपका 55 75। इन दोनों का डिफरेंस लेना था तो 31 आ जाएगा, 31 इज दिस ऑप्शन. बात क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा यहीं तक है तो चलिए भाई इसी के साथ जो है अपना आज का ये सेशन भी होता है दी एंड। अगर आपको सेशन अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करिए और आगे कंटिन्यू रखना है सब्सक्राइब करिए। शेयर करने के लिए हम कहते नहीं है, आपको अच्छा लगे तो शेयर कर सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो फिर मिलेंगे अगले सेशन में। टिल then हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत करते रहिए।